हाई दुस्तों, आजके हमारे वीडियो का टोपिक है, हम समर के सीट को क्रेसे ग्रो कर सकते हैं अपी time best है, अगर हमें सीट से flowering लेनी हैं तो अपी ठंडी भी नहीं है, गर्मी भी नहीं है तो ये सीट से grow करने का best decision है तो चलिए चलते हैं और इससे पहले अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रिक्वेस्ट है कि आप कर लीजिये और जिनों ने भी किया है उनका थैंक यू वेरी मॉच तो देखिए मैंने मंगवाए है विन का रोजय मिक्स विन का ब्लैक मॉन ये सभी मैंने लोकल यहां के जो डीलर होते है उन्होंने मुझे दिया है मैंने उनसे ही मंगवाए है तो देखिए ये जेनिया का ड्राफ्ट मिक्स है और उससे पहले बालसम का था और यह उन्होंने मुझे फ्री में दिया है, गॉंफ्रेन और मिक्स का, मिक्स में क्या होता है कि सभी कलर आपको मेल जाते हैं, तो कोई पर्टिकुलर कलर आपको नहीं लेना पड़ता है, तो फेर यह पोटुलाका की सीट से मैं पहली बार ट्रा बार ढ़ार धोके सुका के रखा है, और यह वर्मी कमपोज है और यह सैंडली है, यह मातर में कोई, 50% कोकोपी, 20% में मैंने यह सोईर मिक्स किया है, तो देखिए, यह मैंने मिक्स कर लिया है, और अब इसमें तोड़ा का फंगी साइड भी मिक्स कर रही हूं और यहां हो, अगर हमें कहीं पे चूप हो गई है हमारी वर्मी कंपोस मैंने सुखा लिया है दो तीन गंटे के लिए मगर फिर भी अगर फंगस रहेगा तो हमारा सीडलिंग खराब हो जाएगा इसलिए प्रिकॉशन के तोर पे मैं इसमें फंगी साइड मिक्स कर रही हूँ तो इसे सबसे अगर आप पोटिंग मिक्स रेडी करोगे तो यह हमारे नने नने पोटो के लिए बेहत अच्छा होगा क्योंकि उसके जो रूट से वो डेवलप हो पाएंगे तो फिर देखिए यह मैंने डिस्पोसेबल कप लिया है और कप में सभी में मैंने नाम लिख लिया है ताकि बा और फिर जो हमने सोईल मिक्स बनाया है वो हम सभी पोट में भर लेंगे और पूरा नहीं बरेंगे क्योंकि इसमें हमें अभी और पानी डालना है सीट डालना है और उपर से थोड़ा सा सोईल मिक्स और डालना है तो आप पूरा नहीं बरियेगा देखिए मैंने कितना बरा है ऐसा पर के आप थोड़ा ऐसा टेप टेप कीजिए ताकि अंदर कोई एर बबल ना रहे हैं तो ऐसे हमने सभी हमारे डिस्पोजबल ग्लास है वह सभी पर लिए हैं तो देखिए मैंने इतना सवरा है आप अपने इसाब से भी डाल सकते हो तो फिर में क्या करूंगी इन सब में पानी डाल दूंगी नीचे तक पानी पहुंच आएगा तो फिर ये पूरा गिला हो जाएगा और मोिस्ट रहेगा सMoreFirst बार बार रबार अमें इसमें पानी डाल नहीं परेंगी और यह और यह कोको पीट है अगर ड्राहे रहे तो फिर सेट भीधिश के साथ कहीं हो जाएंगे इस लिए कुछ कुछ भी ringing हमें तोड़ा सा घेला कर लेना है और पानी भी कोको पीट को दे देना है फिर उपर से थोड़ा सारज भीट लेना है तो हम हम सबके आ दासे सीदा कर लेना है ताकि दासे कर लेगा जो काफी छोटे सीट है तो इसे ध्यान से हमें रखना चाहिए क्योंकि वना यह हवा से उठ भी सकता है इसलिए थोड़ा सा केर करें और थोड़े थोड़े बीच में थोड़ा सा गेप रखे हम सीट को स्प्रेड करेंगे ताकि अगर जो इकटा हो गए तो वो अच्छे से फिर बड़े होंगे तो ग्रो नहीं हो पाएंगे और डेवलप्मेंट भी उसका अच्छा नहीं होगा तो ध्यान से हमें थोड़ी थोड़ी बीच में जगा छोड़के सीट को स्प्रेड करना है देखें ये दो कप मैंने तयार किये है रुद्बेक्या के लिए फिर मैं उपर से थोड़ी सी पॉटिंग सोयल जो हमने बनाई है वो थोड़ा सा ही डाल दूँगी हमें लगी क्योंकि ये छोटे सीट है ना तो ज़्यादा पॉटिंग सोयल नहीं डालना चाहिए वरना ये बाहर नहीं निकल पाएगा तो ये विनका ब्लेक मून है जो मैं इसे विनका के सीट पहली बार ग्रोग कर रही हूँ क्योंकि अब तक तो मैंने तयार कोते ही लिए है और कई लोग बोलते हैं कि ये डिफिकल्ट है और कुछ लोग को ये इजी लगता है तो चलिए देखते हैं हम भी ग्रोग करके कि इसका रिजल्ट हमें क्या मिलता है तो मैं एक पोट में चार सीट ही लगाने वाली रूँ उससे ज्यादा मैं नहीं लगाऊंगी क्योंकि ये बड़े हंगे ग्रोग करेंगे तो इसको फिर जगा नहीं मिलेगी इसलिए मैंने चार-चार सीट ही दोनों में डाले हैं और फिर इसे पोटिंग स्वेल से कवर कर दिया है ताकि वो अपनी जगा से हीले नहीं है तो देखिए मैं इस तरह से सभी सीट को मैंने लगाया है कुछ सीट बड़े है तो उसको दिक्कत नहीं होगी ग्रो होने में और कुछ सीट काफी चोटे है तो उसको ध्यान से डालना पड़ेगा चैसे कि ये पोटुला का के सीट है देखिए ये तो इतने चोटे है कि तो देखिए ये इस तरह से मैंने पोटुला का के सीट को भी लगा दिया है तो दोस्तो बालसम के सीट मुझे इन सबसे बड़े लग रहे है तो ये असनी से ग्रो कर जाएंगे तो अगर बड़े सीट होते है तो कोई दिक्कत नहीं होता चोटे सीट होते है उसमें नहीं करते हैं तो देखिए मैंने इस तरह से पानी दिया है मैंने इक ट्रे में पानी भरके सभी ग्लासिस को इसमें रख दिये है ताकि वह नीचे से पानी ले लेगा अपने हिसाब से अगर हम उपर से पानी डालेंगे तो सीट अपनी जगर से हील जाएंगे और फिर वह अगर देंगे जब तक बोधे बढ़े ना हो जाए तब तक और ये देखिए ये मैंने प्लास्टिक से इसको कवर कर दिया है ताकि इसमें मुईस्टर बना रहे हैं और हमें बार-बार पानी डालना भी ना पड़े तो देखिए अगर दोस्तों आपी से सबसे सीट ग्लो करेंगे तो डेफिनेटली इसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा विडियो अच्छा लगा है तो फ्लीज लाइक शेयर सबस्क्राइब कीजिएगा बाई